तो लास्ट टाइम पे हम लोगों ने जो है पाथवे ऑफ स्पर्म के बारे में जाना था। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा स्ट्रक्चर रिलेटेड बात कर लेते हैं और स्ट्रक्चर रिलेटेड बात में हम लोग दोनों बात करेंगे, male reproductive system and female reproductive system. उसी समय मैंने परसों ही वीडियो में आपको जो है बताया हुआ था स्पर्मेटोजेनेसिस के बारे में, उसकी पर्टिकुलर लोकेशन कहाँ पे होती है उसके बारे में मैंने आपको बताया हुआ था, है ना। बस मैंने आपको नहीं बताया था तो वो एक्सटर्नल जेनिटेलिया के बारे में आपको नहीं बताया था। तो यहाँ पे आप जरा सा ध्यान दीजिएगा, मैं हल्का सा एक्सटर्नल जेनिटेलिया आपको बता देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा समझ में आ सके। देखो, फीमेल का जो एक्स्ट्रा, सॉरी, मेल का जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया होता है उस वो पोर्शन ये होता है, ठीक है। अब इस पोर्शन को अगर मैं कॉम्प्लेक्स या पूरे कंप्लीट रूप में बोलूँ तो इसको हम लोग पेनिस के नाम से जानते हैं। पेनिस में जो होता है आगे की तरफ जब आप आते हो इस साइड में तो यहाँ पे एक आगे पोर्शन की तरफ एक पूरा सर्कुलर सा गोला सा एरिया होता है, थोड़ा सा गोला एरिया होता है जिसको हम लोग ग्लैंस पेनिस के नाम से जानते हैं। अब ये ग्लैंस पेनिस जो होती है, ग्लैंस जो होती है, ये फीमेल्स के अंदर भी देखने को मिलती है, ठीक है। फीमेल्स के अंदर कहाँ देखने को मिलती है? फीमेल्स के अंदर देखने को मिलती है क्लिटोरिस रीजन में। कहाँ पे देखने को मिलती है? क्लिटोरिस रीजन में, जिसके बारे में हमें तब बात करूंगा जब हम लोग फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करेंगे, ठीक। अभी हमें क्या बात करनी है, अभी हम बस ये बात करते हैं एकदम सिंपली तौर से और बहुत डिटेल हम इसको जा करके बातें हमको नहीं करनी है। तो लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि जो पूरा स्क्रोटम एरिया होता है, ये हमारा एरिया, ये बॉडी से थोड़ा सा दूर होता है, जो कि तकरीबन हमारे बॉडी टेम्परेचर से हमेशा दो या दो, दो दशमलव पाँच डिग्री सेंटीग्रेड कम होता है। मतलब अगर बॉडी का टेम्परेचर 32 है तो इसका टेम्परेचर 30 डिग्री सेंटीग्रेड होगा, ठीक। उसके बाद बात ऐसी होती है कि देखिए यहाँ पे आप अगर इस एरिया को देखिए तो यहाँ पे ये जो हमारा गोल ग्लांस पेनिस होता है, इसको कवर करने के लिए यहाँ की लचीली स्किन्स होती हैं। ये स्किन्स क्या काम करती हैं कि इनको पूरी तरीके से अच्छी तरह से कवर्ड करके रखी रहती हैं। लेकिन when the coitus time, जब क्वाइटस का टाइम शुरू होता है और जब ये पेनिस इरेक्ट हो जाती है, क्या हो जाती है? इरेक्ट हो जाती है। तो थोड़ा सा ध्यान से आप इस बात को समझ लीजिए हल्का सा, ताकि कोई भी प्रॉब्लम आपको ना हो भाई, ठीक है, समझने में। देखिए ध्यान दीजिएगा मेरी बात को। Why the external genitalia of male and female reproductive system is required for the reproductions? Why the female reproductive system external genitalia is important for the reproductions of female and uh, male reproductive systems, ठीक है। और इसकी ज़रूरत हमें इसलिए पड़ती है क्योंकि the external genitalia में जो मेल का एक्सटर्नल जेनिटेलिया होता है हमारा बेसिकली, वो एक्सटर्नल जेनिटेलिया क्या काम करता है कि क्वाइटस के टाइम पे, क्वाइटस मैंने आपको बताया हुआ था, क्वाइटस is a, इसको आप कई नामों से जानते हो, like coitus is a like इसको हम लोग सेक्सुअल इंटरकोर्स के भी नाम से जानते हैं, कॉपुलेशंस के भी नाम से जानते हैं, और ये एक बहुत ही अहम हिस्सा होता है हमारे स्पर्म और मेल, मतलब स्पर्म और ओवम को मिलने के लिए ये प्रोसीजर होना ह्यूमंस के अंदर और अदर एनिमल जितने भी इंटरनल फर्टिलाइजेशन करते हैं उनमें क्वाइटस ज़रूरी होता है। ठीक, लाइक अगर बर्ड्स होती है तो या फिर अगर आप किसी भी एनिमल को देखिए तो वहाँ पे क्या होता है, जो मेल Reproductive organs होता है वो क्या होता है, वो फीमेल Reproductive organs के साथ में फिजिकली, फिजिकली कांटेक्ट में आते हैं और फिजिकली कांटेक्ट में आने के बाद जो मेल एक्सटर्नल जेनिटेलिया होते हैं और फीमेल एक्सटर्नल जेनिटेलिया होते हैं दोनों कांटेक्ट में आते हैं और दोनों के कांटेक्ट में आने से जो है वो क्या होता है, वहाँ पे स्पर्म्स का इजैकुलेशन होता है। और जब स्पर्म का इजैकुलेशन होता है तो वही प्रोसेस जो है हमारी कहलाती है कि भाई क्वाइटस क्या हो गया, सक्सेसफुल हो गया। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, क्वाइटस जो होता है ये पूरी तरह से लिबिडो प्रोसेस है। कैसी प्रोसेस है? लिबिडो प्रोसेस है। मैंने आपको लिबिडो के बारे में बताया था, ये एक बहुत ही अच्छा टर्म है उनके लिए जो मतलब कि साइंटिफिक लैंग्वेज को ज़्यादा बिलीव करते हैं। लाइक लिबिडो का मतलब ये है सेक्सुअल डिज़ायर। क्या मतलब है? सेक्सुअल डिज़ायर का होना। क्या होना? सेक्सुअल डिज़ायर का होना। सेक्सुअल डिज़ायर का मतलब होता है कि किसी भी चीज़, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं एक नॉर्मल मेल को मानूं और नॉर्मल फीमेल को मानूं, ठीक, मान लीजिए दोनों कपल हैं और दोनों की शादी हो गई है, मैरिजेबल कपल हैं, तो उस कंडीशंस में क्या होता है कि दोनों में सेक्सुअल डिजायरमेंट होती है। देखो ध्यान से आप समझिएगा, लिबिडो एक अलग तरीके का लव होता है जो केवल और केवल मैरिजेबल कपल्स या कपल्स में देखने को मिलता है, ठीक, या फिर अपोजिट इंटरेक्शंस देखने को मिलता है। बट एक चीज़ आप हमेशा ध्यान में रखिएगा, लिबिडो के बीच में ब्रेन जो है वो भी आता है। ध्यान सुनिएगा, लाइक हम ये नहीं कह सकते कि हर बार अपोजिट सेक्सेस से जो है वो हमारा लिबिडो ही काम करना शुरू करता है, मतलब हमारे हार्मोन्स काम करने शुरू करते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हर का केस अलग होता है। जैसे कि माँ और बेटे का प्यार, बहन और भाई का प्यार, ये सब, और एक टीचर और एक स्टूडेंट के बीच का जो होता है लगाव, ये जो चीज़ें होती हैं ये डिपेंड करती हैं आपके ब्रेन के सिस्टम के ऊपर कि आपका ब्रेन, जैसे हम ह्यूमन बीइंग है ना, तो जैसे हम, हम किसी चीज़ के प्रति रिस्पॉन्स करने के पहले ब्रेन में अपने इन्फॉर्मेशंस को थिंक करते हैं, सोचते हैं, उसी तरीके से जब हम अपोजिट सेक्स में भी होते हैं तो चाहे वो हमारे सामने फीमेल हो, फीमेल हो, फीमेल में कोई भी हो सकता है, तो हर के लिए एक अलग सा लव निकलता है। That's depend upon your brain. ये किस पे डिपेंड करता है? आपके ब्रेन पे डिपेंड करता है। लाइक राइट, समझ रहे हो कि नहीं मेरे? जैसे माँ है तो माँ में ममता रिलीज होती है, ठीक है ना, जैसे जिसको वात्सल्य प्रेम आप कहते हो, तो उसमें उस टाइप के हार्मोन्स रिलीज होते हैं, वो उस तरह के ब्रेन की थिंकिंग रिलीज होती है, समझ रहे हो कि नहीं मेरी बात? तो ये एक बहुत टिपिकल टर्म होता है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। लाइक अगर मैं लिबिडो की बात करूं तो कुछ लोग अपने सेक्सुअल डिज़ायर को कंट्रोल भी कर सकते हैं। It's all depend upon his brain. Like मान लो अगर आप जैसे एग्जांपल के तौर पे मान लो आप एक आपकी वाइफ है, आप उसे आप मतलब जो है आप उसको अपना सब कुछ मान चुके हो, चलो ठीक है, एंड गलती से ऐसा हो जाए कि उसकी डेथ हो जाती है, सपोज that, भगवान ना करे कभी ऐसा किसी के साथ में हो, सपोज that, तो आप ज़िंदगी में मान करके चलते हो कि भाई अभी हम जो है हमारा लगाव उसी से रहने वाला है, वो किसी और से नहीं जाने वाला है। तो ये जो कंडीशंस होती है that is, ऐसा नहीं कि उस इंसान की सेक्सुअल डिज़ायर ख़त्म हो गई, नहीं, सेक्सुअल डिज़ायर बिल्कुल नहीं ख़त्म हुई है, उसका लिबिडो प्रॉपर वर्क कर रहा है, बट उसका लिबिडो प्रॉपर वर्क कर रहा है, लेकिन कंडीशन ये है कि उसका ब्रेन, उसके ब्रेन में जो इमेजेस हैं, जो कैप्चर फोटोज़ हैं, जो उसके पल हैं, जो उसने उस लेडी के साथ में बिताए हैं, दैट वर, वो क्या काम करते हैं, वो कहीं ना कहीं उसके डिज़ायर के ऊपर हावी पड़ते हैं। मैं यही बताने की आपको कोशिश कर रहा था। तो सेक्सुअल डिज़ायर एक नॉर्मल कैरेक्टर है। बहुत सारे लोग, जैसे कि एक एग्जाम्पल के तौर पे होता है, जैसे एक लुच्चे लफंगे लोग होते हैं, ठीक है ना, जैसे हम लोग कई तरफ पे बोल देते हैं, दे ये वो वो they don't think from his brain, ठीक है, वो किसी भी चीज़ को अपने ब्रेन से नहीं सोचते हैं, ठीक है ना, मतलब उनको कोई मतलब नहीं है कि वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे, उसमें फूहड़पंथी है कि नहीं, अगले को बुरा लगेगा कि नहीं, ठीक है। जैसे वो जो गली वगैरह में बच्चे होते हैं, वो जो आ, सिगरेट विगरेट पी रहे होते हैं और ऐसा आते जाती जो लड़कियां होती हैं उनको ऐसा अलग तरीके से, तो ये वो ये नहीं सोचते हैं, ठीक है तुम्हारी बात ठीक है, तुम देख रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, बट एग्जाम्पल के तौर पे उनकी थिंकिंग को देखो, उनकी सोच को देखो, वो बिल्कुल इस बात पे नहीं होता है। जैसे अचानक से किसी पे नज़र पड़ जाए वो एक दूसरी चीज़ है, किसी को घूरना वो एक दूसरी चीज़ है। वो ये बात आपको बयां कर रही कि आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि अगले आदमी को आपसे किस तरीके की प्रॉब्लम हो सकती है। That is that is conditions, ये कंडीशंस उनके दिमाग की बीमारी है। ये नहीं कि उनके सेक्सुअल डिज़ायर बिल्कुल काम करे, कोई दिक्कत नहीं, लिबिडो हर किसी का काम करे भाई, ये नेचुरल होता है, ये ह्यूमंस नहीं, ये एनिमल्स का कैरेक्टर है, समझ रहे हो ना मेरी बात। तो ये लिबिडो जो होता है, अगर ये सेक्सुअल डिजायरमेंट होगी, लिबिडो काम करेगा, तो आप क्वाइटस के लिए जाओगे ही जाओगे, फॉर जिसके लिए भी मैंने कहा नहीं अलग अलग तरीके के। तो अगर वो काम सही नहीं करता है तो भी आप एक किसी ना किसी बीमारी से ग्रसित हैं, मतलब आप सिक हैं, आप मतलब मेंटली रूप से जो है वो प्रिपेयर नहीं है, मतलब आप मेंटली रूप से उथल पुथल या बीमारी है। लाइक like, आप किसी चीज़ के बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, आप धूम्रपान कर रहे हैं, आप बहुत सारी मेडिसिन खा रहे हैं, या फिर आप किसी मेडिसिन के साइड इफेक्ट में हैं, तो ये कहीं ना कहीं हमारे लिबिडो को डाउन कर देता है। और अगर लिबिडो डाउन होगा तो क्वाइटस प्रोसेस ख़त्म हो जाएगी, और क्वाइटस प्रोसेस ख़त्म होगी तो भाई कपल जो होते हैं या फिर जो मैरिजेबल कपल होते हैं वो दो चीज़ों से चलते हैं, मेल एंड फीमेल। अगर मेल का सेक्सुअल डिज़ायर ख़त्म होता है तो उसका इम्पैक्ट फीमेल क्यों झेले, ठीक है। तो फीमेल जो होता है अक्सर इनके रिश्तों में जो है वो कड़वाहट इसी खातिर से आ जाती है। लिबिडो जैसे कि भाई अब मेल है मान लो बहुत ज़्यादा काम कर रहा है, बहुत ज़्यादा वर्किंग कंडीशंस में है, तो ये कंडीशंस कहीं ना कहीं फीमेल्स को काफ़ी ज़्यादा परेशान करती है, इसीलिए लिबिडो का काम करना बेहद ज़रूरी है। खैर अब मान लीजिए लिबिडो काम करता भी है, क्वाइटस होना है, तो क्वाइटस होने के लिए आपका जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया है वो काफ़ी बेहतर होना चाहिए। जैसे एक्सटर्नल जेनिटेलिया की मैं बात करूं तो नॉर्मली ह्यूमन का जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया जिसको हम पेनिस कहते हैं, इसकी जो नॉर्मल साइज़ एशिया, इस कंट्री वाइज इसकी साइज़ अलग होती है, कंट्री वाइज इसकी साइज़ जो होती है वो बहुत ही अलग अलग होती है। जैसे एशियाटिक कंट्री की अगर मैं बात करूँ तो एशियाटिक कंट्री में नॉर्मली हम कहते हैं नॉर्मल, जैसे पेनिस साइज़ भी दो तरह की होती है, एक होती है नॉर्मल, नॉर्मल मतलब जिस समय जो मेल है वो नॉर्मल स्टेज में है, अभी क्वाइटस के लिए तैयार नहीं है, मतलब अभी वो फर्टिलाइजेशन के लिए तैयार नहीं है, अभी वो रिप्रोडक्शन के लिए तैयार नहीं, नॉर्मल कंडीशंस में इनकी साइज मतलब एडल्ट के अंदर थ्री टू फोर इंचेस के आसपास में होती है, ठीक। But but when the time of coitus, जब ये क्वाइटस के स्टेज में जाते हैं, जब इनका ब्रेन जो है कई तरीके के हार्मोन्स रिलीज करता है, एंड्रोजन्स रिलीज होती है, और जब टेस्टोस्टेरोन वगैरह के रिलीजन होना रिलीज रिलीज होना होता है तो क्या होता है कि ब्लड प्रेशर जो है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ब्लड का जो प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, हार्ट बीट बढ़ जाती है at a time of coitus, at a time of coitus. और हार्ट बीट बढ़ने से जो ब्लड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। पेनिस के पेनिस जो है वो स्पेशल टाइप की सेल से बनी होती है, स्पेशल टाइप के कनेक्टिव टिश्यू से बनी होती है। और ये जो कनेक्टिव टिश्यू होती है इनकी जो सबसे अच्छी बात होती है कि ये इलोंगेट हो सकते हैं, मतलब ये इलोंगेट हो सकते हैं, ये साइज़ में मतलब बहुत ज़्यादा ये ब्लड और, और स्ट्रांग हो सकते हैं। मतलब सोचो पहले इनमें ना तो कोई बोन्स होती है, लेकिन ये जब जब इनमें ब्लड बहुत ज़्यादा भर जाता है पेनिस के अंदर तो उस कंडीशन में क्या होता है, जब ब्लड सेल्स के अंदर मतलब ब्लड सेल्स के अंदर पेनिस के ब्लड सेल्स में बहुत ज़्यादा ब्लड आ जाता है तो पेनिस इरेक्ट जब होता है, पेनिस क्या हो जाता है, इरेक्ट हो जाता है। इरेक्ट मतलब सीधा हो जाता है। उस कंडीशन में इसकी साइज जो है वो सिक्स टू सेवन इंचेस के आसपास एशियाटिक कंट्री में पहुंच जाता है। अब सिक्स टू सेवन आप बोल सकते हो, कई किताबें फाइव टू सिक्स या समथिंग लिखते हैं, भाई वो हमारा प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, हम सिक्स टू सेवन अपना बोल दे रहे हैं भाई साहब, चलो ठीक है, जो होना है होगा, ठीक। तो सिक्स टू सेवन जो है वो नॉर्मल होता है एशियाटिक कंट्री में, बाकी अदर कैरिबियन कंट्रीज और ऑस्ट्रेलियन कंट्रीज हर जगह का अपना अलग अलग है, उससे हमें कोई मतलब नहीं है। तो एशियाटिक कंट्री में ये इरेक्ट हो जाता है, क्या हो जाता है, इरेक्ट। और इरेक्ट होने से इसमें हार्डनेस आ जाती है, क्या आ जाती है, हार्डनेस आ जाती है। और वो हार्डनेस जो होता है वो अच्छा होता है for the coitus, for the coitus, क्योंकि फीमेल जेनिटेलिया जो होती है, फीमेल जेनिटेलिया जो होती है उसमें जो वेजाइना पोर्शन होता है उस पोर्शंस के लिए, इस पोर्शंस में ही जो है वो आपके जो पेनिस होते हैं वो क्वाइटस के लिए फिजिकल कांटेक्ट में आते हैं वेजाइना के, और जो होता है स्पर्म को इजैकुलेट करते हैं। तो ये जो मैंने प्रोसेस बताई ये जस्ट बेसिकली आपको बेसिक सी चीज़ बता दी कि why the external genitalia is important from our reproductive system, कि हम यूरेथ्रा ही तक आपको नहीं बता सकते थे। अगर मैं यूरेथ्रा आपको बता देता तो भाई आप स्पर्म को इजैकुलेट करते तो कहाँ से करते, मुझे नहीं पता कि किसने कितना इस चैप्टर को पढ़ा है, बट मैं मुझे जितना बताना होता है मैं बता देता हूँ। चलिए अब मैं सीधे आ जाता हूँ आपसे आपके 3D diagram के ऊपर और थोड़ा सा डिस्कशन और कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये सब बात आपको बता दिया था कि सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल जो है वो में उसमें हमारा सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल जो है, जैसे ये जो आप देख रहे हो ये लोब्यूल हैं, ये क्या है, टेस्टिक्यूलर लोब्यूल हैं। ये जो इस तरीके से बने हुए हैं ये क्या है, टेस्टिक्यूलर लोब्यूल है। ये टेस्टिक्यूलर लोब्यूल में ही क्वाइल्ड लाइक सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होता है। ध्यान सुनिएगा मेरी बात को, मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि किसी भी टेस्टिस के अंदर ऐसे टेस्टिक्यूलर लोब्यूल होते हैं। ये टेस्टिक्यूलर लोब्यूल के अंदर जो होता है क्वाइल्ड लाइक सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होता है, और इसी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के जो वॉल होती है उसी में आपका स्पर्मेटोगोनियम होता है, और वही स्पर्मेटोगोनियम जो है आगे जा करके स्पर्मेटोजेनेसिस करके क्या बना लेता है, स्पर्म बनाता है, जो इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के ल्यूमेन में इकट्ठा हो जाता है। और फिर वो वहाँ से जाता है कहाँ पे, रीट टेस्टिस, फिर, फिर वास डिफरेंशिया, फिर उसके बाद एपिडिडाइमिस, फिर उसके बाद सेमिनल वेसिकल। सेमिनल वेसिकल में क्या होता है कि जो इस आपका स्पर्म है वो स्टिकी होने से बचता है, स्पर्म को नरिशमेंट मिलता है। फिर प्रोस्टेट ग्लैंड, बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड इसको लुब्रिकेट करती हैं, क्योंकि स्पर्म जो होता है वो एसिडिक होता है। अगर वो लुब्रिकेट नहीं होगा, सीमेन नहीं बनेगा, तो उस कंडीशंस में क्या हो जाएगा कि जो स्पर्म है वो आपके यूरेथ्रा के वॉल को रप्चर कर देगा। ये सारी चीज़ें जो हैं मैंने प्रीवियस रप्चर में आपको, लेक्चर में आपको बताई हुई थी, ठीक है। चलिए अब हम सीधे टू the point पे बात आते हैं। यहाँ पे कुछ बातें लिखी हुई हैं, जैसे कि लेडिग सेल की अगर हम बात करें, किसकी बात करें, लेडिग सेल की बात करें, तो जरा सा आइए हम लोग आपको आ, आ, अब मैं आपको थोड़ा सा तरीका आपको बताता हूँ कि लेडिग सेल आपके कैसे फंक्शन करते हैं, कैसे क्या करते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। देखिए क्या होता है कि अगर मैं एक सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल को ऐसे निकाल लेता हूँ, तो एक सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, एक सिंगल सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, तो यहाँ पर सेमिनिफेरस मान लीजिए ट्यूब्यूल है और ये हमारा है ल्यूमेन, क्या है, ल्यूमेन है, और ये हमारी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल की मान लीजिए यहाँ यहाँ हमने जो है टेस्टिस से इसको बाहर निकाला है, टेस्टिस से क्या किया है, बाहर निकाला हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे जो ये वॉल होती है, यहाँ पे आपके ल्यूमेन में ही, ल्यूम, सॉरी आपके सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के वॉल पे ही जो है स्पर्मेटोगोनियम या स्पर्मेटोजेनेसिस होता है। क्या होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस होता है। अब ये जो स्पर्मेटोजेनेसिस यहाँ पे होता है, ये स्पर्मेटोजेनेसिस से रिजल्टेंट आपका क्या बनता है, रिजल्टेंट आपका बनता है सेमिन, ये स्पर्म बनता है। लेकिन यहाँ पे स्पर्म बनने के लिए एंड्रोजन हार्मोन्स जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। कौन सा हार्मोन्स? एंड्रोजन हार्मोन्स बहुत ज़रूरी होता है। और एंड्रोजन हार्मोन जो होता है वो स्टिमुलेट तब होगा जब हमारी ब्रेन जो है डिफरेंट टाइप के हार्मोन्स को रिलीज करेगी, ठीक है। अब जब ब्रेन हार्मोन्स रिलीज करेगी तो वो एंड्रोजन्स को ब्लड में, ब्लड के थ्रू वो हार्मोन्स आएगा, और ब्लड के थ्रू वो हार्मोन्स आएगा तो वो आएगा लेडिग सेल के पास में, और लेडिग सेल्स फिर जो है और भी हार्मोन्स का रिलीज करेंगे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आपको कहाँ से कहाँ तक की लाइनें पढ़नी मैं आपको बता दे रहा हूँ, आप इन लाइनों को बहुत ही ध्यान से पढ़िए। जो पिछला वीडियो देखे हैं उनको समझ में आएगा, जो नहीं देखे उनके लिए थोड़ा सा दिक्कत करेगा। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपके सामने लाइन लिखी रहेगी, एक मिनट रुके रहिएगा।
ए ये यहाँ पे एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ओके ओके, एक सेकेंड, वही लाइन कहाँ चली गई यार, हार्मोन्स वाली लाइन थी यहीं पे ना, हाँ ये रहा, यहाँ देखिए आप, यहाँ पे लिखा है कि seminiferous tubule called interstitial space. जैसे जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होती हैं उन्हीं के बीच में कुछ स्पेस होते हैं, क्या होते हैं, स्पेस होते हैं, और इन्हीं स्पेस में स्मॉल ब्लड वेसल, इन्हीं स्पेस में क्या गई रहती हैं, ब्लड वेसल गई रहती हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं आपको बताऊं तो देखिए मैं आपको बता रहा हूं, एक मिनट रुके रहिए, एक मिनट रुके रहिए जरा सा, एक मिनट, देखिए अब देखिए इधर, जैसे मान लीजिए कि ये आपने बना दिया टेस्टिस, ठीक है। अब ये मान लीजिए यहाँ पे हो गया टेस्टिक्यूलर लोब, लोब्यूल, और ये आपकी यहाँ पे seminiferous tubule, coiled like structure, चलो जैसा भी मन हो रहा, इन्हीं के बीच बीच में जो है ब्लड वेसल गई रहती है, क्या गई रहती हैं, ब्लड वेसल्स, और उन्हीं ब्लड वेसल्स के पास में, उन्हीं ब्लड वेसल्स के पास में मौजूद होती है आपकी इंटरस्टिशियल सेल या फिर लेडिग सेल। अब ब्लड वेसल का काम क्या होगा, जो हार्मोन्स ब्रेन के थ्रू रिलीज होगी वो हार्मोन्स ब्लड के थ्रू आएगी, और जब ब्लड के थ्रू आएगी तो वो हार्मोन्स किसके पास आएगी, लेडिग सेल के पास आएगी। किसके पास आएगी, लेडिग सेल के पास आएगी। और जब वो हार्मोन्स लेडिग सेल्स के पास में आएगी तो synthesize and secrete testicular hormones, तो वो एंड्रोजन हार्मोन्स को सिक्रीट करेगी। और ये जो एंड्रोजन हार्मोन्स होता है यही हमारे टेस्टोस्टेरोन को प्रमोट करता है। किसको प्रमोट करता है, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स को जो है वो क्या करता है, प्रमोट करता है। और यही टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स जो होता है वो आपके स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस को क्या कर देता है, एक्टिवेट कर देता है। और जब यही टेस्टोस्टेरोन प्रोसेस जो जब यही एक्टिवेट करता है तो आपकी जो स्पर्मेटोगोनिया है वो किस में बदलना शुरू हो जाती है, स्पर्म में कन्वर्ट होना शुरू हो जाती है। बात समझ में आया कि नहीं? तो लेडिग सेल जो होती है वो सिंथेसाइज होती है, सिक्रीट होती है, टेस्टिकुलर हार्मोन्स सिक्रीट करती है जिसका नाम है एंड्रोजेंस। ठीक, तो Leydig cell synthesize and secrete testicular hormones called androgens, और इसको जो प्रमोट करती है वो होती है ब्लड वेसल्स। ठीक है, तो ये बात को आप ध्यान में रखिएगा कि इसी तरीके से जो आपके हार्मोन्स हैं वो आपके लेडिग सेल्स जो हैं वो रिलीज़ करती हैं, और रिलीज़ करने से क्या होता है कि जो आपके टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स हैं वो कहीं ना कहीं प्रमोट करते हैं। उसी तरह से मैंने आपको बताया हुआ था कि इसमें कई पार्ट होते हैं, जैसे आगे जाकर के पार्ट मिल जाता है आपको जो है एक तो ये हो गया, उसी में आगे जाकर पार्ट मिलता है सर्टोली सेल। कौन सी सेल मिलती है? सर्टोली सेल। कल मैंने आपको बताया हुआ था, सर्टोली सेल जो होती है, यहाँ पे ध्यान सुनिएगा, सर्टोली सेल जो होती है, जब यहाँ पे आपका जब जब स्पर्म बन रहा होता है ल्यूमेन में, जब आपका स्पर्म बन रहा होता है, ये इसके ल्यूमेन में, किसके ल्यूमेन में, आ, क्या कहते हैं, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के ल्यूमेन में, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के आ, उसमें क्या कहते हैं, हाँ, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के वॉल पे जब स्पर्म बन रहा होता है तो यहीं पे बीच बीच में क्या होते हैं, होते हैं हमारे ये क्या नाम से, आ, आ, सर्टोली सेल। इसी सर्टोली सेल में क्या होते हैं कि स्पर्म धस जाते हैं और इन्हीं से न्यूट्रिशन ले रहे होते हैं। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो एक तरीके से हमारे स्पर्म को और हमारे स्पर्मेटोजोआ को और स्पर्मेटिड्स को न्यूट्रिशन देने का काम कौन करते हैं? सर्टोली सेल करते हैं। ठीक है, जिस समय हमारा स्पर्म बन रहा होता है स्पर्मेटोजेनेसिस के टाइम पे जो हमें न्यूट्रिशन देते हैं वो कौन देते हैं? सर्टोली सेल देते हैं। तो ये भी बात आप ध्यान में रखिएगा कि सर्टोली सेल जो होते हैं वो हमारे स्पर्म को न्यूट्रिशन देने का काम करते हैं, लेडिग सेल जो होते हैं वो स्पर्मेटोजेनेसिस को प्रमोट करते हैं। तो ये दो बात आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है, जिसके बारे में मैंने पहले भी बताया हुआ है, अभी फिर से आपको बता दे रहा हूँ एक बार। ठीक, एक बार आपको पहले चैप्टर में भी बताया था, तो यहाँ पे भी आप ध्यान में रखिएगा, कई बार ये आपको मैंने बता दिया। ठीक, बाकी सारे जो मैंने चार्ट हैं वो मैंने आपको बता दिए थे कि कौन कौन सा क्या क्या इंपॉर्टेंट रोल किसका किसका होता है। रीट टेस्टिस मैंने आपको बता दिया, रीट टेस्टिस क्या काम करता है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के ल्यूमेन से स्पर्म को लेता है, उसे वास इफरेंसिया तक पहुंचाता है, फिर वास इफरेंसिया से वो एपिडिडाइमिस में जाता है। एपिडिडाइमिस वही चीज़ है जो एक लंबी पाइपलाइन होती है। अच्छा, एपिडिडाइमिस तो बीच में टेस्टिस के पास में होती है, वास डिफरेंसेस एक लंबी पाइपलाइन होती है जो ड्यूरिंग ड्यूरिंग जब हम लोग नसबंदी करते हैं तो क्या करते हैं, वैसेक्टोमी के टाइम पे हम लोग काट देते हैं। क्या करते हैं, वैस डिफरेंसेस को काट देते हैं, जिससे जो स्पर्म है वो जो है टेस्टिस से जो है वो बाहर की तरफ नहीं जाने पाता, मतलब कि सेमिनल वेसिकल तक नहीं पहुंच पाता है। ठीक, जब वास डिफरेंस तक पहुंचता है तो उस टाइम तक ये स्पर्म होता है। क्या होता है? स्पर्म होता है। लेकिन उसके बाद जब ये सेमिनल वेसिकल में पहुंचता है और तमाम तरह के ग्लैंड्स में पहुंचता है, तब ये कन्वर्ट हो जाता है सीमेन में। किस में कन्वर्ट हो जाता है? सीमेन में कन्वर्ट हो जाता है। और उसके बाद सेमिनल वेसिकल के बाद इनका जो रास्ता होता है वो यूरिन वाला और यूरे और इस स्पर्म के बाहर जाने का रास्ता सेम हो जाता है। ठीक है, वहीं से ये रास्ता सेम हो जाता है। फिर ये उसके बाद पहुंचते हैं काउपर ग्लैंड, जिसको हम बल्बो बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड बोलते हैं, प्रोस्टेट ग्लैंड बोलते हैं, जो इन्हें क्या काम करता है, जो इन्हें जो है लुब्रिकेट करता है। ठीक है, तो चलिए ये आपके सामने देखिए, मैंने आपको एक बताया, लेकिन यहाँ पे आप अगर देखिए तो आपका देखिए इस तरीके से होता है। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर मान लीजिए आप टेस्टिस है तो टेस्टिस ऐसे लोब्यूल बना हुआ है और इसमें क्या बना हुआ है, ऐसे ऐसे क्या बना हुआ है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल बना है। अब आप इसे ब्लेड से क्या कर दो, ऐसे काट दो सेक्शन, और सेक्शन काट करके आपका सेक्शन दिखाई दे रहा है। देखो बीच बीच में क्या गई हैं, ब्लड सेल्स गई हैं, और इन्हीं ब्लड सेल्स में, इन्हीं ब्लड सेल्स में आप देखिए यहाँ पे इंटरस्टिशियल सेल्स हैं, और यही ब्लड वेसल गई हुई हैं, और यही इंटरस्टिशियल सेल हैं, और यही इंटरस्टिशियल सेल क्या काम करेंगी, एंड्रोजेंस रिलीज करेंगी, और यही एंड्रोजेंस किसको प्रमोट करेंगी, स्पर्मेटोगोनिया को प्रमोट करेंगी, स्पर्मेटोजोआ मतलब स्पर्म बनने के लिए। तो यही चीज आपको यहाँ पे समझना है। सर्टोली सेल देखिए यहाँ पे जो स्पर्म है उसको क्या काम करेंगी, जो यहाँ स्पर्म है देखो धसे हुए सर्टोली सेल में, ये इनको न्यूट्रिशन देती हैं। क्या देती हैं, न्यूट्रिशन देती हैं। तो बस आपको इतनी ही बात समझनी है। सभी बच्चों को बात समझ में आई? सभी बच्चों को इतनी बात समझ में आ रही है ना? इसमें कोई भी प्रॉब्लम होगी आप मुझे बताइएगा, ठीक है। सभी लोग एक बार मुझे बताओ, सभी को बात समझ में आई? तो मैं आगे आपको 3D दिखाता हूँ फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर का, ठीक है। अभी हमें आप बता दीजिए, मैं पानी लेके आ रहा हूँ। आपके सर की एक क्वेश्चन बैंक, अ, जो है वो रिलीज़ हो रही है, ठीक है। तो आप लोग जो है क्वेश्चन बैंक की कुछ लिमिटेड एडिशन ही है अभी मेरे पास, बहुत ज़्यादा एडिशन तो नहीं है, लिमिटेड एडिशन ही है मेरे पास में। और अगर आपको क्वेश्चंस तो मैंने भेज दिए थे और उसके कवर वगैरह के साथ में आपको चाहिए तो डेफिनेटली आपको मिल जाएगी, और मज़ेदार है और इंटरेस्टिंग भी है। बुक बनाई है <laughs> कैसे कैसे बता सकता हूँ भाई मैं, ये तो नहीं पॉसिबल है ना। बुक नहीं है वो कोई, आ, बुक नहीं है, ऐसे है कि जैसे मान लो आप क्वेश्चंस कोई भी सॉल्व करते हो, अब लिखा देखे तो हो, पूरा पीडीएफ तो भेजा है आपको, कोई बुक नहीं है वो, पर हाँ ये है कि अच्छा कंटेंट है, रिवाइज करने के लिए बहुत अच्छा है। ऐसा नहीं कि 169 पेजेस हैं उसके अंदर और 5000 से ज़्यादा क्वेश्चंस हैं, तो भाई बहुत बड़ी बात होती है। आप 5000 ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करते हो तो अमेजिंग बात होती है, ठीक। तो मेहनत लगी, लेकिन हाँ तैयार तो हुआ, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगी। ज़्यादा मेहनत उसको फिनिशिंग देने में है। फिनिशिंग देने का मैं कहने का मतलब ये है कि अभी मैंने आपको कुछ कवर्स है मेरे पास में, कवर्स तो कवर्स छप के आ चुके हैं। अब बुक, बुक जो है वो बननी है, तो वो बुक बनेगी then जो है, और लिमिटेड एडिशन पीछे लिखा भी हुआ है उसके लिमिटेड एडिशन, ठीक है। मैं बुक का कवर आपको दिखा देता हूँ। हाँ मैं इतना कर दे सकता हूँ जो है बुक के कवर काफ़ी, ओके क्या हो गया भाई ये, अच्छा ये पड़ा हुआ है। बुक के कवर मैं आपको दिखा सकता हूँ जो मैंने डिज़ाइन किया हुआ था बुक का कवर, आस्क डाउट्स। ये देखिए, ये हमारा फ्रंट पेज है, ये फ्रंट पेज रहेगा हमारा जो है, देख रहे हो 400 प्लस टॉपिक है और 5000 प्लस क्वेश्चंस हैं इसके अंदर। ऐसा है हमारा फ्रंट कवर और ये हमारा बैक कवर है। बैक में आप Vidan Biology के बारे में जानेंगे, अबाउट सेक्शन है Vidan Biology all founded on 13 August 2015 since then we have one of the better choice to preparing for NEET graduation and CSIR NET examination. The purpose of Vidan Biology is to provide best knowledge to all needy student. और उसके बाद तमाम तरह के ब्ला ब्ला चीज़ें हैं, जानते ही हो सब क्या लिखे होंगे सर। और फिर लिमिटेड एडिशन का पोस्टर रहेगा और ये आपका YouTube Vidan Biology, download the Koshika और website W W W dot Vidan Biology dot in. Website पे डेटा एंट्री हो रही है लगातार, जो है टाइम लग रहा है, मेहनत लग रहा है, पीडीएफ बहुत बनाना पड़ रहा है, वायरस बैक्टीरिया, मैं पागल हो जाऊंगा, पर हाँ बन रहा है और बन गया है काफ़ी हद तक। अब आप उस पर रजिस्ट्रेशन वगैरह भी जो है ऑप्शंस हैं, सब कुछ डेटा वगैरह ऐड हो रहे हैं, ठीक। तो ये रहेगा। और इस किताब की जो कॉस्ट है वो अस्सी पेज की किताब रहेगी और सारे मोटे पन्ने लगेंगे। सौ डी पी आई के पेज लगे हैं। सौ डी पी आई नहीं जानते तुम लोग तो जो तुम लोग नॉर्मल फोटो स्टेट लेते हो वो सेवेंटी फाइव डी पी आई का होता है। नॉर्मल पेज जो मोटाई होता है वो डी पी आई में होता है, और जो सौ डी पी आई का पेज होता है वो काफ़ी मोटा होता है, जैसे फ़ोटो वाला पेपर टाइप का नहीं होता वैसा। तो वो पेज एट्टी पेज इसमें लगेंगे, जो है अस्सी पेज लगेंगे और डिज़ाइनिंग लगेगा। तुम सोच सकते हो कि कॉस्ट एफिशिएंट मेरे लिए तो नहीं है, मेरे लिए थोड़ी महंगी पड़ रही है अभी, लेकिन ये लिमिटेड एडिशन है। तो लिमिटेड एडिशन इसीलिए दी जाती है कि बच्चे बताएंगे कि किताब कैसी है, अगर ठीक लगती है तो आगे रहेगा, वरना लिमिटेड एडिशन लिमिटेड रह जाएगा। आदमी इंजॉय करे, आगे अच्छा करूँगा तो और अच्छा बनाऊँगा, ठीक। तो बस यही है। क्वेश्चंस इसलिए बनाया क्योंकि देखो मैं, हम भी जानते हैं, तुम भी जानते हो, और दुनिया में सभी ये बात जानते हैं कि नीट तो एक ही चीज़ से आने वाली है ना, समझ रहे हो कि नहीं। और जिस दिन अंकित अपनी बुक निकालेंगे ना नीट की, तो उस दिन अंकित केवल एक सुधार करेंगे, वो ये सुधार करेंगे कि हम ऑनलाइन सपोर्ट प्रोवाइड कराएंगे बच्चों को, नंबर एक बात। नंबर दूसरी बात, डायग्राम बहुत कमाल कमाल के रखने की कोशिश करूंगा। डायग्राम चीज़ों को अच्छा कर देता है, लेकिन फिर वही है कि मैं फिर भी अगर मैं चाह करके भी एन सी ई आर टी जैसे कम दामों में बुक अफोर्ड नहीं कर सकता हूँ, तो ये चीज़ एक हमेशा रहेगी। इसीलिए एन सी ई आर टी अपने में एक लेजेंडरी बुक है जिसका कोई सानी नहीं है, ठीक है। खैर चलिए अब हम लोग बात करते हैं आगे की तरफ। ये रहा मेरा बुक का थोड़ा सा झलक जो है, बाकी बन जाएगी और स्पायरल बाइंडिंग रहेगी। एक बात और ध्यान रखो, beautiful spiral, double spiral binding रहेगी जो दिखने में काफ़ी अट्रैक्टिव लगेगी और अच्छा है। मैं इसको दफ्ती वाला रोल नहीं देना चाह रहा हूँ जानबूझ करके कि सुंदरता सुंदर नहीं लगेगा, ठीक है। इस तरह रहेगा तो एक नोटबुक जैसा लगेगा, बच्चा उसमें पेज लगा करके क्वेश्चंस को सॉल्व भी कर सकता है। तो ऐसे तमाम तरह के एक्सपेरिमेंट है। एक डायरी रिलीज़ कर दूँगा, डायरी भी मेरी आएगी, वो Vidan Biology के ही नाम से रहेगी। ऐसे छोटे छोटे काम जो है वो हल्के हल्के से रहते हैं, ठीक है। चलो खैर आगे बढ़ते हैं। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आ, सबसे पहले आ, हम लोग एक बार स्ट्रक्चर्स को ध्यान में रखते हैं, ठीक है। सबने देखा है, सब जानते हो, सब अच्छी तरीके से जानते हो।
यहाँ पे देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये पूरा गुथा हुआ आपका रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। अब अगर आप इस रिप्रोडक्टिव सिस्टम की तरफ नज़र डालें तो यहाँ पे बहुत ही सिंपली आपको सारी चीज़ें जो है वो लोकेट हो रही हैं। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे अगर मैं फ्रंट व्यू से देखूँ तो इधर की तरफ पूरा बोनी पोर्शन है और ये साइड जो है इधर से आप देख सकते हैं, ये रीज़न हमारे एनस का रीज़न है जो कि रेक्टम है और फिर आगे जा कर के ये एनस बनेगा, ठीक है, जो फीसस को एक्सक्रीट करने का काम करता है। उसके बाद ये पोर्शन जो आपको दिखाई दे रहा है, ये पोर्शन ये वेजाइना है। क्या है? वेजाइना है। और ये ऊपर की तरफ जो पोर्शन है ये हमारा यूट्रस है और ये हमारी ओवरी है। यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं ओवरी का ऊपर का पोर्शन मतलब एंटीरियर पोर्शन, कोई बात नहीं, और ये ओवरी के पोस्टीरियर पोर्शंस हैं, ठीक। ये हमारी फिम्ब्री होती है और ये हमारा फैलोपियन ट्यूब होता है, जिसके बारे में अभी हम लोग डिटेल में एक एक चीज़ देखते चलेंगे। ये हमारा यूटरस होता है, जैसा कि आप देख रहे हो ये पूरा पोर्शन यूटरस होता है। ये हमारी ओवरी होती है, ये हमारा यूटराइन ट्यूब्यूल या फिर फैलोपियन ट्यूब होता है, ये हमारी वेजाइना होती है, ये एक्सटर्नल जेनिटेलिया होती है। एक्सटर्नल जेनिटेलिया के बारे में भी आपकी किताब में डायग्राम नहीं दिया हुआ है, लेकिन उसके बारे में लाइनें ज़रूर लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप हर चीज़ को क्लिक करके छोटी से छोटी चीज़ को जो है, जितने भी टॉपिक मैं बोलता जाऊंगा आपकी किताब में लिखा हुआ है, ठीक है। जैसे परप्यूस, ये भी आपकी किताब में लिखा हुआ है, क्लिटोरिस आपकी किताब में लिखा हुआ है, यूरेथ्रा लिखा हुआ है, लेबिया मेजोरा लिखा हुआ है, लेबिया माइनोरा लिखा हुआ है, सारी बात आपकी किताब में लिखी हुई है। तो कुछ भी कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपकी किताब में नहीं है, बस आपको इसको देखते हुए चलना है, आपको समझ में आता चलेगा, ठीक। चलिए, सबसे पहली चीज़ जो किताब में आता है कि जो हमारा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है वो पेल्विक रीजन से जुड़ा होता है। पेल्विक लिगामेंट, तुमको पता है कि लिगामेंट वो चीज़ होता है जो हमारे बोन से चीज़ें जुड़ी होती हैं, बोन से बोन जो जुड़ी होती है, that was the ligament. अब ये जो लिगामेंट होता है, ये पेल्विक लिगामेंट जो होता है, वहीं पे हमारा ये देखो, अगर आप देखो तो वहीं पे हमारा यूट्रस मौजूद होता है। ये देखिए, ये पेल्विक पूरा, ये पूरा रीजन जो होता है, पूरा जो आप कैविटी देख रहे हो पूरा, ये ये पेल्विक रीजन है। कैसा रीजन है? पेल्विक रीजन, जो कहीं ना कहीं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को प्रोटेक्ट रखता है। ये बहुत ही अमेजिंग बात है कि फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ये एरिया को अगर मैं हटा दूं तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है वो पूरी तरीके से प्रोटेक्टेड रहता है, एग, ठीक है, एग प्रोटेक्टेड रहता है। लेकिन मेल में क्या होता है कि एग प्रोटेक्टेड नहीं रहता है, इसीलिए इसीलिए जो है क्रिकेटर्स जो होते हैं वो एडी लगाते हैं। क्या लगाते हैं? एडी। एडी आती है जो क्रिकेटर्स जो है अपने एक्सटर्नल जेनिटेलिया के ऊपर पहनते हैं ताकि बॉल्स वगैरह जो हैं वहाँ पे ना लगें, अदरवाइज जो है डेंजरस हो सकता है उनके लिए, ठीक है। चलिए आगे की तरफ बात करते हैं। तो अक्सर आपने देखा होगा, अक्सर जब लोगों को वहाँ चोट लग जाती है तो बहुत ज़्यादा डैमेज होता है, मतलब एकदम लगती है जैसे जान निकल जाएगी। बट इनका पूरा पेल्विक रीजन में देखिए पूरी तरीके से, अच्छा रीज़न भी होता है ना, यहाँ पे बच्चा भी होता है, तो बहुत सारी चीज़ें होती है, तो प्रोटेक्शन इसकी बहुत ज़रूरी होती है और कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज़्यादा होती है बॉडी में। अगर आप फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम देखिए तो बहुत कॉम्प्लिकेशंस है, ये एरिया में बच्चे बनने, यहाँ पे एग प्रोड्यूस होना है, यूरेटर, यूरेटर का रीज़न अलग है, ये सॉरी हाँ वो ब्लैडर, यूरिनरी ब्लैडर का रीज़न वो अलग है। तो ये पूरा पेल्विक रीजन में जो होता है वो मौजूद होता है। ये पेल्विक लिगामेंट्स होते हैं जो बोन से बोन को जोड़ करके रख रहे हैं, आपको देख रहे हैं यहाँ पे। ये एक सेकेंड, लिगामेंट, लिगामेंट मसल्स को जोड़ते हैं ना, राइट, कि बोन से बोन को जोड़ते हैं लिगामेंट्स? I think bone से बोन को ही जोड़ते हैं। अरे बोन्स ही तो है भाई, ठीक है, बोन से बोन को जोड़ते हैं, ओके ओके, हाँ सारे बोन्स ही तो हैं, ठीक ठीक ठीक, मसल्स नहीं, हाँ लिगामेंट बोन्स से बोन को जोड़ते हैं, राइट, दिमाग से उतर गया। यूट्रस ये रहा आपका, तो ये आपके यूट्रस हैं, आपको पता है। ये आपकी ओवरी, देखिए कैसे जुड़े हुए हैं यहाँ पे पेल्विक रीजन में, वही दिखाने की कोशिश कर रहा है जो आपकी किताब की पहली लाइन है, ठीक है। फिर ये आपकी वेजाइना होती है और जो वेजाइना बाहर की तरफ निकलती है एक्सटर्नल जेनिटेलिया होती है। वेजाइना बॉडी के अंदर की तरफ होती है और एक्सटर्नल जेनिटेलिया जो बॉडी के बाहर से दिखती रहती है, वरना भाई आपको कैसे पता लगता है कि कहाँ पे है वेजाइना जो है, ठीक है। चलिए अब आगे की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे सारे स्ट्रक्चर्स को रिमूव कर दिया गया है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप चारों तरफ से स्ट्रक्चर को देखना चाहिए तो आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से पूरा का पूरा स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात यह है कि आप देखिए तो ओवरी भी जो है वो हमारी बेसिकली किससे जुड़ी होती है, वो भी हमारे यूटेरस रीजन से ही जुड़ी हुई होती है। बात समझ में आया? तो ये बात आपको यहाँ पे समझना है, ठीक, कि ये किससे जुड़ी रहती है वो भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और ये रीज़न जो होता है, इस रीज़न को हम लोग कहते हैं ओवेरियन लिगामेंट। इसे क्या कहते हैं? ओवेरियन लिगामेंट कहते हैं। तो ये बात भी आपको ध्यान में रखना है। अब ये जो हमारा ओवेरियन लिगामेंट होता है, तो ovarian ligament one of the ligament that hold each ovary, जो हमारी ओवरी को होल्ड रखती है। अदरवाइज हमारी ओवरी नीचे ना टपक जाए, तो ये ध्यान में रखिएगा कि ओवेरियन लिगामेंट जो होता है वो हमारी ओवरी को होल्ड रखता है। ईच ओवरी मतलब दोनों ओवरी की तरफ आपके लिगामेंट्स मौजूद होते हैं जो हमारे यूरेटर रीजन से लगे हुए होते हैं। The primary reproductive organs of female reproductive system within the peritoneal cavity, the ovarian ligament anchor the ovary to uterus. ये इसको यूटेरस से जोड़ने में मदद करते हैं और इस बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक। आगे कहते हैं, आगे की तरफ कुछ नहीं कहते हैं, आगे की तरफ आपको ज़्यादा नहीं जानना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक। अब यहाँ पे आप देखिए ओवेरियर का इंटीरियर पोर्शन अगर आप देखिए तो इंटीरियर पोर्शंस में आप देख सकते हैं कि यहाँ से ब्लड वेसल्स आए हुए हैं। क्या आए हुए हैं? ब्लड वेसल्स आए हुए हैं। और यही ब्लड वेसल्स क्या लेकर के आते हैं? एलएच और एफएसएच लेकर के आते हैं। क्या लेकर के आते हैं बेटा?
एलएच और एफएसएच ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन्स लेकर के आते हैं एंटीरियर पिट्यूटरी से और एफएसएच लेकर के आते हैं एंटीरियर पिट्यूटरी से फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स। ठीक है, ध्यान सुनिएगा, जीएनआरएच सबसे पहले रिलीज होता है। कौन करता है जीएनआरएच रिलीज? हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस ने रिलीज किया तो पिट्यूटरी ने रिलीज किया क्या? FSH and LH. FSH and LH जब रिलीज हुआ तो वो ब्लड वेसल्स के थ्रू आया फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स किसके पास में? फॉलिकल्स के पास में। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आपको दो तीन बातें जो सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान में रखनी है, ये याद में रखना है कि देखो जैसे मेल के अंदर जर्म सेल होता है स्पर्मेटोगोनियम, वो जो है आगे जा करके क्या बनाएगा? स्पर्म बनाएगा। फीमेल में बर्थ के पहले ही, फीमेल्स में भी बर्थ के पहले ही जर्म सेल्स बन जाते हैं। ध्यान सुनिएगा, फीमेल में बर्थ के पहले ही जर्म सेल बन जाते हैं और उसके बाद जो है धीरे धीरे जब फीमेल आपकी मैच्योर होने लगती है, then एक एक जो जर्म सेल है वो आगे जा करके क्या करती है? ओवम बनाती है। और वो ओवम तब बनेगा क्योंकि जब फीमेल जो है मैच्योर होती है या फिर जब थोड़ा सा बड़ी होती है तो उस कंडीशंस में क्या होता है कि उसके हाइपोथैलेमस एलएच और एफएसएच रिलीज करते हैं। एलएच और एफएसएच जो है वो ब्लड के थ्रू आता है क्योंकि वो इंडोक्राइन सिस्टम का पार्ट है। किसका पार्ट है? इंडोक्राइन सिस्टम का पार्ट है। वो उस ब्लड को लाता है हमारे फॉलिकल्स के पास, यहाँ पे एग के पास में, और यही जो सॉरी ओवरी में, और ओवरी में ही होता है हमारा क्या? जर्म सेल। और ये जर्म सेल में follicle stimulating hormones FSH develop follicle cells. क्या डेवलप करता है? फॉलिकल सेल, फॉलिकल्स का डेवलपमेंट करता है। कौन सी सेल में? जो सेल सबसे ज़्यादा मैच्योर होती है। ये सब बात मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो फॉलिकल का डेवलपमेंट करती है एफएसएच, और जिससे कि जिसके अंदर एग का डेवलपमेंट होता है, एंड then egg जो होती है वो after 14 days of menstrual cycle ovulation होता है और एग बाहर निकल जाती है एंड फिम्ब्री उसको डिलीट करती है। ये सब बात आपको पता है, मैं अभी आगे आपको और अच्छी तरीके से बताऊंगा, ठीक है ना। तो ऊजेनेसिस यहीं पे होती है, इसी प्रोसेस को जो, जो जर्म सेल से ओ ओवम बन रहा है, इसी प्रोसेस को हम ऊजेनेसिस कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ऊजेनेसिस की प्रोसेस आएगी, बता दूंगा। चलो आगे, ओवरीज है आपकी, ओवरी आप देख सकते हैं, यूट्रस आपने देख लिया है, यूट्राइन ट्यूब्यूल भी आपने देख लिया जिसे हम लोग फैलोपियन ट्यूब कहते हैं, ठीक। अब यहाँ पे देखिए, आप देख सकते हैं कि कितनी सारी जो ब्लड वेसल्स हैं वो हमारे पूरे पूरे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के पास में आई हुई हैं। मतलब ये पूरी चीज़ें ब्लड वेसल्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, क्योंकि यहीं पे आपके फीटस का बनना भी है। समझ रहे हो नहीं मेरी बात? यहीं पे आपका फीटस भी बनना होता है, तो ब्लड का रोल जो है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। उसके बाद यहाँ पे आप देखिए यूट्रस है, ये यूट्राइन आर्टरीज हैं और ये आपकी इंटरनल इलियक आर्टरीज है, जो मेन आर्टरीज होती है, जो कहाँ तक आती है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम तक आती है, जिससे आपको कोई लेना देना भी नहीं है। ये आपकी ओवरी है, जहाँ पे बहुत सारी ब्लड वेसल्स दिखाई दे रही है, और ये ओवेरियन आर्टरीज है। तो ये हमारी ब्लड सप्लाई थी। अब बात करते हैं वेजाइना। वेजाइना ये रही। वेजाइना के ऊपर पोर्शन में जो ये पोर्शन है, इसी को सर्विक्स कहते हैं। सर्विक्स की इंपॉर्टेंट बढ़ जाती है at a time of pregnancy. और मैं आपको बताता हूँ कि बहुत सारे जो कॉन्ट्रसेप्टिव होते हैं, जैसे कॉन्डोम हो गए, उसके बाद आपके कॉपर टी हो गया, है ना, और उसके बाद आपके आ, जो मेल कॉन्डोम है वो हो गया, और उसके बाद एक आता है स्पॉन्ज, स्पॉन्ज जो आता है वो भी, और एक आता है डायफ्राम। ये चार, तीन चार तरीके के जो आप आगे नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ोगे रिप्रोडक्टिव हेल्थ, तो उसमें आप देखोगे कि तीन चार तरह के कॉन्ट्रसेप्टिव जो हैं वो यूज़ किए जाते हैं ताकि सर्विक्स के अंदर स्पर्म पहुंचने ना पाए, क्योंकि वेजाइना तक, वेजाइना में क्या आएगा, वेजाइना में पेनिस आएगा, ठीक है। वेजाइना साइज़ भी जो होती है वो अप्रॉक्स कंट्रीज़ वाइज अलग अलग होती है, three to four inches, five inches के आसपास होती है, थ्री टू फोर इंचेस आप बोलो ये इनफ होता है। उसके बाद जो होता है वो सर्विक्स शुरू होता है। तो सर्विक्स तो यहाँ तक तो इसी पोर्शंस में आ, कौन एंट्री करेगा, इसी पोर्शंस में पेनिस एंट्री करते हैं। तो वहाँ से जो स्पर्म इजैकुलेट होता है वो इसी सर्विक्स के थ्रू कहाँ पहुँचेगा, जाएगा आपके यूट्रस पोर्शन से होते हुए, यूट्रस पोर्शन से होते हुए कहाँ चला जाएगा, फैलोपियन ट्यूब में जाएगा, जहाँ पे ये एग को क्या करेगा, फर्टिलाइज करेगा। तो इसी पोर्शंस को क्लोज करने के लिए, इसी पोर्शंस को क्लोज करने के लिए हम लोग डिफरेंट टाइप के कॉन्ट्रासेप्टिव का इस्तेमाल जो है वो किया करते हैं, ठीक। तो ये बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। बाकी यहाँ पे आप देखिए ये हमारा यूरिनरी ब्लैडर है और यूरिनरी ब्लैडर है, और ये जो आया हुआ ये यूरेटर है जो किससे जुड़ा होता है, किडनी से जुड़ा होता है। ये सब आप लोग जानते ही हो। और इनका जो रास्ता होता है वो एक्सटर्नल जेनिटेलिया में खुलता है, जो कि अलग से ही एक पोर होता है जिसे हम लोग जो है यूरेथ्रा कहते हैं। तो फीमेल में रिप्रोडक्शन के लिए वेजाइना होती है और एक्सक्रीशन के लिए जो है यूरिन यूरिनेशन के लिए वो अलग से यूरेथ्रा होती है। तो इस मामले में फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम रिलायबल होती है मेल के मुकाबले। आगे की तरफ अगर यहाँ पे बात करूँ तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया में ही एक पार्ट पाया जाता है जिसे हम लोग वेस्टिब्यूल कहते हैं। क्या कहते हैं? वेस्टिब्यूल कहते हैं। और ये वेस्टिब्यूल जो होता है ये एक्सटर्नल जेनिटेलिया का पार्ट होता है, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे आपसे। एक्सटर्नल जेनिटेलिया को दूसरे वर्ड में हम लोग वल्वा का भी नाम देते हैं, तो ये भी बात ध्यान रखेंगे कि इसको हम लोग वल्वा का भी नाम देते हैं। यहाँ पे वेस्टिब्यूल में दो पोर्शन आते हैं, ये बात याद रखने की ज़रूरत है कि वेस्टिब्यूल में क्लिटोरिस नहीं आता है, वेस्टिब्यूल में यूरेथ्रा आते हैं और आपके कौन आते हैं, वेजाइना आते हैं। तो ये बात आपको हमेशा ध्यान में रखनी है। चलिए अब आगे की तरफ देखते हैं स्ट्रक्चर्स को, और कौन से स्ट्रक्चर्स हैं। अब यहाँ पे देखिए ये आपका हो गया वल्वा, पूरा का पूरा पोर्शन जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया है उसे हम लोग वल्वा कहते हैं। ये आपका लेबिया माइनोरा है। यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा कि ये रीजन जो वल्वा रीजन आपका पूरा कहलाता है, उसमें जो पहली वाली ये पहली कोटिंग तो लेबिया मेजोरा होती है, जो अभी आप आगे देखेंगे। पहले लेबिया मेजोरा देख लेते हैं। देखिए ये जो पोर्शन आप देख रहे हो ये पोर्शन लेबिया मेजोरा होती है, जो काफ़ी फैटी पोर्शन होती है, काफ़ी मतलब फैटी पोर्शन होने के कारण जो है, और इसके ऊपर की तरफ जो ये प्यूबिक हेयर्स यहाँ पे होते हैं, जिसको हम लोग मॉन्स प्यूबिक कहते हैं। क्या कहते हैं? मॉन्स प्यूबिक कहते हैं इस एरिया में, और यहाँ पे प्यूबिक हेयर्स पाए जाते हैं, ठीक। और ये जो पोर्शन होता है इसी को हम लोग लेबिया मेजोरा कहते हैं। क्या कहते हैं? लेबिया मेजोरा कहते हैं। और उसके बाद यहाँ पे क्या होता है, छोटा पोर्शन जहाँ पे लेबिया मेजोरा जो होती है यहाँ शुरू होती है, ये लेबिया मेजोरा पूरा पोर्शन, जैसे ये लेबिया मेजोरा का पोर्शन है, किसका पोर्शन? लेबिया मेजोरा का पोर्शन है ये वाला, ठीक है, दोनों लेबिया मेजोरा का पोर्शन है ना। और यहीं से जो है आपकी क्या शुरू होती है, परप्यूस शुरू होती है। और परप्यूस जो एरिया होता है, परप्यूस एरिया के जस्ट नीचे साइड में ही आपको क्या देखने को मिलता है, क्लिटोरिस देखने को मिलता है। आखिर क्लिटोरिस इतना इंपॉर्टेंट क्यों, ध्यान सुनिएगा। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर क्लिटोरिस की इंपॉर्टेंस इसलिए बढ़ जाती है क्योंकि क्लिटोरिस वो जगह होती है जहां पे फीमेल की सबसे ज़्यादा न्यूरॉन सेल्स मौजूद होती हैं। यही वो एरिया होता है जहां पे सबसे ज़्यादा न्यूरॉन सिस्टम मौजूद होता है। मतलब फीमेल की बॉडी में जो सबसे ज़्यादा सेंसेशंस होते हैं वो इसी रिप्रोडक्टिव पार्ट से होते हैं। क्लिटोरिस, क्लिटोरिस एक ऐसा रिप्रोडक्टिव पार्ट है जो फीमेल्स के अंदर सेक्सुअल डिजायरमेंट को इंक्रीज करता है, मतलब ये हार्मोनल बैलेंस को रिलीज करवाता है। भाई अगर फीमेल्स के नर्वस सिस्टम यहाँ पे हैं, मतलब न्यूरॉन सेल्स यहाँ पे है, इससे अटैच है, तो अगर यहाँ पे किसी भी तरीके की मूवमेंट होती है तो फीमेल जो है क्वाइटस के लिए प्रिपेयर होती है। कहने का मतलब ये है कहीं ना कहीं वो इन्फॉर्मेशन उनके ब्रेन तक जाती है एंड आप बोल सकते हो कि उनके अंदर उनका लिबिडो जो है वो एक्साइटेड स्टेट मतलब सेक्सुअल डिजायरमेंट बढ़ता है। इसलिए क्लिटोरिस बहुत इंपॉर्टेंट एरिया बन जाता है फीमेल्स रिप्रोडक्शंस के लिए, और साथ में यहाँ पे बहुत सारा ब्लड वेसल्स भी कलेक्ट होता है, तो ये भी बात ध्यान रखिएगा। आपकी किताब में बना नहीं है, लेकिन क्लिटोरिस के आगे पोर्शन में क्लिटोरिस को अगर आप स्ट्रक्चरली देखेंगे तो क्लिटोरिस जो है छोटा सा जो है स्ट्रक्चर लंबा सा ऐसे निकला हुआ रहता है, जैसे ऐसे लंबा सा रहता है, मैं कैसे बनाऊं, हाँ देखिए इस तरीके से रहता है, इतना बड़ा, और इसी के आगे गोल गोल सा एक हिस्सा होता है जिसको हम लोग ग्लांस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ग्लांस बोलते हैं। तो इनके अंदर भी हमें ग्लांस देखने को मिलते हैं और ये बात आप ध्यान में रखिएगा। तो ये काफ़ी सेंसिटिव एरिया होता है जो यहाँ पे मौजूद होता है, जो आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम में 3D वाले में उतना सही नहीं बना है, लेकिन आप जानते रहिए। मतलब ये कुछ यहाँ से आते हैं स्ट्रक्चर, जैसे ये देख रहे हो ना, ये ग्लांस वाला एरिया है, इसका अंदर भी कुछ एरिया होता है। तो जब ये एक्साइटमेंट स्टेटेड होती हैं तो जा करके ये आपके न्यूरॉन सिस्टम्स को जो है वो रिस्पॉन्स करती हैं। उसके बाद ये एरिया वेस्टिब्यूल होता है, वेस्टिब्यूल बीच का एक और कवरिंग होता है। तो सबसे पहला लेबिया मेजोरा, लेबिया माइनोरा, फिर वेस्टिब्यूल, ये तीन आप याद रखिएगा। फिर लेबिया मेनोरा माइनोरा जो बाहर की तरफ दिखाई दे रहा है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। और ये एरिया पूरा आपका लेबिया मेजोरा है, ठीक। चलिए अब ये रहा आपके पूरे फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट।
ये बताओ इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है भाई पूछ सकते हो। मेरे हिसाब से मैंने स्ट्रक्चर्स आपको बता दिया। ओव्यूलेशन की प्रोसेस यहाँ पे आप देख सकते हैं, पहले फॉलिकल्स बना, फिर प्राइमरी फॉलिकल, फिर सेकेंडरी फॉलिकल, फिर ग्राफियन फॉलिकल जो आपके एनसीईआरटी में बना हुआ है। देखो ये, ये क्या है, ये पहले स्पर्मेटोगोनियम है, स्पर्मेटोगोनियम है, क्या है, सॉरी स्पर्मेटोगोनियम बोला, ऊगोनियम मतलब जर्म सेल, और ये जर्म सेल मतलब आगे जाकर के फॉलिकल्स का डेवलपमेंट हुआ। किसने किया? एस्ट्रोजन हार्मोन्स ने। किसने किया? सॉरी एस्ट्रोजन कह रहा हूँ, एलएच और एफएसएच ने किया, क्योंकि एलएच एफएसएच, एफएसएच रिलीज हुआ तो फॉलिकल, फॉलिकल्स का डेवलपमेंट हुआ। फॉलिकल कौन सा हार्मोन्स रिलीज करती है? एस्ट्रोजन हार्मोन्स। जैसे जैसे एग डेवलप करती जाएगी एस्ट्रोजन हार्मोन्स का कंसंट्रेशन बढ़ता चला जाएगा और एक टाइम पे वो पीक पे पहुंच जाएगा और ये जो आपकी ओवम है ये एग को क्या कर देगी? रिलीज कर देगी। तो LH FSH promote, promote follicles development, and when the follicle development takes place then क्या हो रहा है, then, uh, estrogen levels increase slowly slowly, ठीक है। अगेन क्या होता है कि जैसे ही ग्राफियन फॉलिकल्स का डेवलपमेंट होता है और जो फॉलिकल्स है वो लास्ट स्टेप में पहुंचती हैं, then वो बहुत ज़्यादा जो है एस्ट्रोजन को रिलीज करना शुरू कर देती हैं, और उससे क्या होता है कि ओव्यूलेशन की प्रोसेस करवाता है कौन? एलएच। एलएच का सिक्रीशन बढ़ता है तो जो ओव्यूलेशन है वो हो जाता है 14 डेज से, जैसे आगे के चैप्टर में लिखा हुआ है 10 टू 70 डेज के बीच में, तो ये बात आप ध्यान रखिएगा, 14 हम लोग एवरेज मानते हैं, ठीक। इतनी बात आप समझिएगा, इसके बारे में तो अभी हमको आगे बताना ही है। ये यूट्राइन ट्यूब होती है जहाँ पे आप आगे डेवलपमेंट को देखेंगे। बाकी और देख लेते हैं, ये एंटीरियर पिट्यूटरी होती है, ये ओवरीज होती है, इसमें कोई चीज़ और रखा नहीं है। हाँ, मेमोरी ग्लैंड के बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं, 2 मिनट रुक जाओ, मेमोरी ग्लैंड भी देखते जाओ। मेमोरी ग्लैंड आप यहाँ पे देखिए, ये आपका मेमोरी ग्लैंड से दोनों तरफ एक पूरे जोड़े होते हैं, ये उनमें पाए जाने वाले लोब्यूल हैं जिनको हम लोग एल्वियोलाई भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एल्वियोलाई बोलते हैं। जहाँ पे, जहाँ की वॉल जो होती है, एल्वियोलाई की जो वॉल होती है, वहाँ की वॉल जो होती है, ध्यान सुनिएगा बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ अभी, ठीक है, ध्यान सुनिएगा। देखिए, देखते रहिएगा डायग्राम। देखिए यहाँ मैंने आपको यही बताया है, कल मैं इसके बारे में और देखो ये एल्वियोलाई की वॉल है और ये जो वॉल आपको दिखाई दे रही एल्वियोलाई की, जो सेल्स दिखाई दे रही हैं, यही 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 रिलीज करती हैं क्या? मिल्क। यही क्या रिलीज करती हैं? मिल्क। और इनको प्रमोट कौन करता है? प्रोलैक्टिन। किसके थ्रू आता है? ब्लड के थ्रू आता है, ठीक है। यही बात आपको यहाँ पे बतानी थी। बाकी बातें ये पूरा का पूरा पाथवे मैंने बनाया हुआ है, स्क्रीनशॉट ले लो, कल मैं इसको पूरा एक्सप्लेन करूंगा अच्छे से, ठीक है। बात समझ में आया? आज के लिए इतना ही रखते हैं क्योंकि वरना ये प्रोसेस अभी आधा ही रह जाएगा, ठीक। तो ये आपके एल्वियोलाई है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। बाकी ब्रेन है, मेमोरी ग्लैंड्स हैं, ये आपकी एंटीरियर पिट्यूटरी हैं, और ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी है। इसमें दोनों हार्मोन्स काम करते हैं। एंटीरियर पिट्यूटरी रिलीज करती है प्रोलैक्टिन और posterior pituitary oxytocin. Anterior pituitary जो है वो मिल्क को प्रोड्यूस करवाएगी और ऑक्सीटोसिन क्या करवाएगी, मतलब ये मिल्क मिल्क को प्रोडक्शंस के लिए बताएगी और प्रोलैक्टिन मिल्क को बनाएगी। दोनों को मतलब समझो, एक प्रमोट करेगी और एक क्या करेगी, बनाएगी। तो यहाँ पे यही बात आपको ध्यान में रखना है कि दोनों हार्मोन्स काम करते हैं एक साथ, प्रोलैक्टिन भी और ऑक्सीटोसिन भी। ये पहली बार होता है कि एंटीरियर और पोस्टीरियर दोनों काम कर रहे हैं। देखिए प्रोलैक्टिन भी काम कर रही जो मिल्क के सिक्रीट कर रही है, मिल्क क्या कर रही है, सिक्रीट कर रही है, और ऑक्सीटोसिन क्या कर, कर रही है, उसको मतलब प्रमोट भी कर रही प्रोलैक्टिन को और साथ में मिल्क को इजैकुलेट भी करवा रही है। तो ये दोनों हार्मोन्स मिल करके काम करते हैं। यही चीज आपको आगे बतानी पड़ेगी, मैं बता दूंगा आपको, ठीक है। चलिए सबको समझ में आ गया? तनु कोई प्रॉब्लम? एक बार आप लोग स्ट्रक्चर वाले पूरे पॉइंट जो हैं पढ़ लीजिएगा, आ, क्या कहते हैं एनसीईआरटी से, ठीक है।